Hello everyone, Layer Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एडजेक्टिव से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो कि आपकी आने वाली एग्ज़ाम एमपीएसआई और ऑल अदर व्यापम व्यापम एग्ज़ाम्स, इसके अलावा बैंक, एसएससी सभी टाइप की एग्ज़ाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अभी जो एसआई की एग्ज़ाम हुई थी उसमें एडजेक्टिव और एडवर्ब से रिलेटेड कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, जो जनरली एडजेक्टिव जो होता है आपका, वो दो टाइप से उसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके डिग्री ऑफ एडजेक्टिव से, और दूसरे क्वेश्चन आते हैं common adjective. Degree of adjective में आपसे पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री के बारे में पूछा जाता है। और कॉमन एडजेक्टिव में आपसे some, any, much, many, a few, the few, a little, a little, the little, इस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। और ये दोनों ही एक तरह से एडजेक्टिव होते हैं क्योंकि ये दोनों नाउन की क्वालिटी को बताते हैं। तो यहाँ पर जो भी वर्ड नाउन की क्वालिटी को बताता है उसे हम बोलते हैं एडजेक्टिव। ठीक है, तो यहाँ पे जो डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव होता है, जैसे कि गुड हो गया, तो गुड जो है वो एक नाउन की क्वालिटी को बताता है, जैसे कि गुड बॉय। ठीक है, इसी टाइप से कॉमन एडजेक्टिव में जैसे हम बात करें सम, एनी, मच, मैनी की, तो मैनी जो होता है वो भी एक तरह से नाउन की क्वालिटी को बताता है, जैसे मैनी स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे बता रहा है स्टूडेंट्स कितने हैं, तो कि मैनी है, तो यहाँ पर मैनी जो है ये आपका क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा। तो इस टाइप से एडजेक्टिव में डिग्री ऑफ एडजेक्टिव और कॉमन एडजेक्टिव से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं डिग्री ऑफ एडजेक्टिव से किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ में। चलिए, पहला क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है कि which books is the blank of the two. ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो क्या होगा। पहला ऑप्शन आपका गुड, दूसरा है आपका बेटर और तीसरा ऑप्शन है आपका बेस्ट। आप वीडियो को पोस्ट करके और आपका जो जो भी आंसर है वो आप सोच सकते हैं। तो मैं इसका जो आंसर है वो आपके सामने कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए, जो गिवन क्वेश्चन है उसमें अधिकतर लोग ऑप्शन लगाते हैं बेस्ट, और I think आपने भी यही लगाया होगा क्योंकि अधिकतर लोग यहाँ पे देखते हैं द को, कि द अगर लग रहा है तो द के साथ में हम जनरली सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि इस सेंटेंस में आ, पीछे टू लिखा हुआ है और जो टू है उसकी वजह से हमको यहाँ पे यूज़ करना होगा कंपैरेटिव डिग्री, क्योंकि जब भी कभी किसी भी क्वेश्चन में दो की बात होती है, दो में कंपैरिजन होता है, तो वहाँ पे हमको सॉरी कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करना होता है। ठीक है, अगर दो से ज़्यादा में से किसी आपको एक को बताना है तो उसके लिए आप सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ कर सकते हैं, और अगर दो से ज़्यादा में से सभी को आप इंडिकेट कर रहे हैं तो उसके लिए आपको पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करना होता है। अब चूंकि यहाँ पे टू लिखा हुआ है और टू की वजह से हमको यूज़ करना होगा बेटर, जो कि आपकी कौन सी डिग्री है, कॉम्परेटिव डिग्री। तो यहाँ पे बनेगा which books is the better of the two. I think ये कंसेप्ट आपको अच्छे से क्लियर है। चलिए मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है वो आपसे एरर टाइप में पूछा हुआ है कि of the two players he is the luckiest no error. और ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के बारे में हम अभी डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें क्या एरर हो सकता है। तो आप एक बार और पढ़िए कि of the two players he is the luckiest. तो मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जैसा कि अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर किसी भी सेंटेंस में टू लिखा हुआ हो तो वहाँ पर जनरली हमको यूज़ करना होगा कंपैरेटिव डिग्री का। और इस सेंटेंस में इसने यूज़ किया था कि of the two players he is the luckiest. तो लकीएस्ट के जगह हमको रिप्लेस करना होगा लकियर से, क्योंकि यहाँ पर टू की वजह से हमको इस सेंटेंस में कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करना होगा। तो I think ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर है। तो इस क्वेश्चन को दोनों टाइप से पूछा जा सकता है, चाहे ब्लैंक टाइप में पूछा जाए चाहे एरर टाइप किसी भी फॉर्म में पूछा जाए, बस आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि अगर किसी भी सेंटेंस में टू होता है तो वहाँ पर हमको यूज़ करना होगा कंपैरेटिव डिग्री। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है कि this photograph was comparatively better than that he kept in his pocket. तो यहाँ पर आपको बताना है कि इस सेंटेंस में क्या एरर हो सकता है। क्वेश्चन को मैं रिपीट कर देता हूँ। This photograph was comparatively better than that he kept in his pocket. ठीक है, तो चलिए मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। आप वीडियो को पोस्ट करके और आप जो भी इसको मतलब आपका आंसर जो भी आ रहा है तो आप क्वेश्चन को आराम से देख सकते हैं, सोच सकते हैं और उसके बाद में आप वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं। बट मैं जो है अपना आंसर है वो कंटिन्यू कर रहा हूँ। अब देखिए इस क्वेश्चन में जो लिखा है कंपेरेटिवली बेटर, तो मैं आपको बता दूं कि कंपेरेटिवली और रिलेटिवली इन दोनों के बाद में जो डिग्री यूज़ होती है वो होती है पॉजिटिव डिग्री। तो इस वजह से हमको यहाँ पे बेटर को रिप्लेस करना होगा गुड से। तो कंपेरेटिवली और रिलेटिवली जब भी कभी आपके क्वेश्चन में आता है तो उसमें आपको जो डिग्री यूज़ करना होगा उसके जस्ट बाद वो यूज़ करना होगा पॉजिटिव डिग्री। तो यहाँ से हम कंपेरेटिव को हटा के और पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। तो इस टाइप से इस, इसका जो एरर है वो सेकंड पार्ट में होगा कि better is is replaced by good. तो I think ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से क्लियर है। चलिए हम हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो कि आपके सामने है कि nowadays weather is getting cold and colder no error. ठीक है, मैं क्वेश्चन को वापस से रिपीट कर देता हूँ कि nowadays weather is getting cold and colder no error. अब आपको बताना है कि इसमें क्या एरर हो सकता है। तो चलिए मैं आपको जो इसका आंसर है वो बता देता हूँ। अब देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पर लिखा है nowadays weather is getting cold and colder, तो इसको हमको रिप्लेस करना पड़ेगा कोल्डर एंड कोल्डर से। उसका रीज़न क्या है कि जब भी कोई आ, किसी भी नाउन के गुण में क्रमशः वृद्धि होती है या क्रमशः कमी होती है तो ऐसे केस में हमको यूज़ करना होता है comparative degree and comparative degree. तो यहाँ पे जैसा कि इसने लिखा था कोल्ड एंड कोल्डर, तो कोल्ड एंड कोल्डर गलत होगा। वैसे भी दो डिग्री को जब एंड से जोड़ा जाता है तो दोनों एक ही फॉर्म में होना चाहिए। और यहाँ पर चूंकि nowadays weather is getting, मतलब कि जो मौसम है वो ठंडा होता जा रहा है, मतलब धीरे धीरे ठंडा होता जा रहा है, तो क्रमशः उसमें वृद्धि हो रही है, तो इस वजह से हमको दोनों तरफ कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ करना होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कोल्डर एंड कोल्डर।
जैसे कि मैंने एक सेंटेंस लिखा है कि the prices is rising higher and higher, तो वस्तुओं के भाव बढ़ते जा रहे हैं, क्रमशः वृद्धि हो रही है, तो इसलिए हमने यहाँ पे यूज़ किया हायर एंड हायर। तो I think ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर है। तो जब भी कभी किसी भी नाउन के गुण में क्रमशः वृद्धि या कमी होती है तो वहाँ पे हमको यूज़ करना होगा कंपेरेटिव एंड कंपेरेटिव। चलिए अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है कि in our area the journey by bus is quick and safe than by train. Question मैं रिपीट कर देता हूँ, in our area the journey by bus is quick and safe than by train. तो अब मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि इसका आंसर क्या हो सकता है। अब देखिए इस क्वेश्चन में लिखा है in our area the journey by bus is quick and safe. तो क्विक एंड सेफ को हमको यूज रिप्लेस करना होगा क्विकर एंड सेफर से, क्योंकि यहाँ पर कंपेरिजन हो रहा है ट्रेन की जर्नी का और बस की जर्नी का, और जब दोनों में कंपैरिजन होता है तो वहाँ पर हमको यूज़ करना होता है कंपेरेटिव डिग्री। तो इस वजह से क्विक एंड सेफ की जगह हमको यूज़ करना होगा quicker and safer than by train. ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर कभी भी आते हैं तो आपको याद रखना है कि जब भी कभी दो नाउन में कंपेरिजन होता है तो वहाँ पर आपको हमेशा कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ करना। चलिए अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है कि Sohan is the most intelligent and more laborious of the two students at present, no error. चलिए अब इस क्वेश्चन को आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको एक हिंट दी हुई है कि इसका जो आंसर है वो आपका क्या हो सकता है। तो आप क्वेश्चन को आराम से पढ़ सकते हैं, मैं इसका आंसर आपको बता रहा हूँ। अब देखिए इस क्वेश्चन में Sohan is the most intelligent यहाँ पर लिखा हुआ है, फिर लिखा है and more laborious of the two students at present. अब यहाँ पर चूंकि एक डिग्री है सुपरलेटिव मोस्ट इंटेलिजेंट, दूसरी डिग्री है मोर लेबोरियस, ठीक है, और यहाँ पर अब हमको देखना है कि हमको डिग्री कौन सी यूज़ करना है। तो यहाँ पे लिखा है टू स्टूडेंट्स एट प्रेजेंट, तो दो स्टूडेंट की बात हो रही है और दो स्टूडेंट की वजह से हमको यहाँ पर कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ करना होगा। तो मोस्ट इंटेलिजेंट की प्लेस पे हम यूज़ करेंगे मोर इंटेलिजेंट, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टू लिखा हुआ है, दो स्टूडेंट हैं, तो हम सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो जो सुपरलेटिव डिग्री है उसको हम रिप्लेस करेंगे कंपेरेटिव डिग्री से। तो यहाँ पर Sohan is the more intelligent and more laborious of the two students at present. ठीक है, I think ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से क्लियर है। अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है, the death of king awarded was prior than the great war of Europe. ठीक है, क्वेश्चन को मैं वापस से रिपीट कर देता हूँ। The death of king awarded was prior than the great war of Europe, no error. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है, तो इसका आंसर हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक जनरल सा कंसेप्ट है कि अगर सामने आपके सामने कभी भी प्रीफर, सीनियर, जूनियर, इन्फीरियर या सुपीरियर या प्रायर आता है तो ऐसे केस में हमको यूज़ करना होता है टू बजाय then के। तो ऐसे केस में हम then का यूज़ नहीं करते हैं, इनके साथ में हमको यूज़ करना होता है टू का। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में जैसा कि लिखा है the death of king awarded was prior than, तो प्रायर then के प्लेस पे हमको यूज़ करना होगा प्रायर टू।
क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बताया कि prefer, senior, junior, inferior, superior और प्रायर, इनके साथ में हमको हमेशा टू का यूज़ करना होगा। चलिए अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है, she is the best and beautiful girl of our village, no error. देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि she is the best and beautiful girl of our village, no error. तो आप इसमें बताइए कि क्या एरर हो सकता है, उसके बाद में मैं अपना आंसर क्लियर करता हूँ। तो चलिए आप इसको वीडियो को पोस्ट कर लीजिए, मैं आंसर कंटिन्यू कर रहा हूँ। देखिए इस क्वेश्चन में लिखा है she is the best and beautiful, ठीक है, the best and beautiful. और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एंड से अगर आप दो डिग्री को जोड़ रहे हैं तो दोनों डिग्री जो है वो पॉजिटिव, सॉरी, या तो पॉजिटिव फॉर्म में होनी चाहिए या कंपेरेटिव फॉर्म में या फिर सुपरलेटिव फॉर्म में। अब यहाँ पर हमको वो देखना है कि ज़रूरत कौन सी फॉर्म की पड़ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए she is the best and beautiful girl of our village, मतलब पूरे गांव में किसी एक लड़की की बात हो रही है, मतलब वहाँ पे हम यूज़, यूज़ कर रहे हैं सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर हमको she is the best and most beautiful का यूज़ करना होगा। दूसरी बात कि हमने मोस्ट ब्यूटीफुल के साथ द क्यों नहीं लगाया, तो वो मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे शी एक ही लड़की है और एक लड़की के लिए एक ही आर्टिकल हमको यूज़ करना है जो कि हम बेस्ट के साथ यूज़ कर चुके हैं, तो दूसरी बार हमको आर्टिकल लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे होगा she is the best and most beautiful girl of our village, ठीक है। चलिए अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब देखिए अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है, he is the best and minister of this parliament. अब यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए हैं, honest, most honest, the most honest and more honest, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको बताना है कि इसका जो आंसर है वो आपका आंसर क्या हो सकता है। तो मैं आपको इसका आंसर कंटिन्यू कर रहा हूँ। देखिए अभी हमने क्वेश्चन में पढ़ा था कि जब दो डिग्री को हम एंड से जोड़ते हैं तो दोनों एक ही फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर इस पूरे पार्लियामेंट में से किसी एक पर्सन की बात हो रही है और वो बोल रहा है कि वो सबसे बेस्ट है और ईमानदार भी है। तो अब यहाँ पर आदमी चूँकि एक है, ही की बात हो रही है, तो इस वजह से हमको यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करना होगा। तो सुपरलेटिव डिग्री यहाँ पर अगर देखा जाए तो बी में भी सुपरलेटिव डिग्री है और सी में भी। अधिकतर लोग ए को भी सुपरलेटिव डिग्री समझते हैं, ऑनेस्ट को। मैं आपको बता दूं कि ऑनेस्ट सुपरलेटिव डिग्री नहीं है, ऑनेस्ट पॉजिटिव डिग्री होती है, ठीक है। सुपरलेटिव डिग्री होती है मोस्ट ऑनेस्ट। अब यहाँ पे सवाल आता है कि the use किया जाए या फिर नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हमको द का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि एक ही पर्सन की बात हो रही है और एक पर्सन के साथ में हम the use कर चुके हैं, तो अगली बार हमको विदाउट the वाली सुपरलेटिव डिग्री लेना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो होगा मोस्ट ऑनेस्ट। तो he is the best and most honest minister of this parliament, ठीक है। तो इस टाइप से आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके सामने जो दसवां क्वेश्चन है कि Sarita is the tallest of all other girls in the college. Question को मैं वापस रिपीट कर देता हूँ, Sarita is the tallest of all other girls in the college, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। अब देखिए इस क्वेश्चन में आ, लिखा है कि Sarita is the tallest of all other girls, ठीक है। और चूंकि मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो सुपरलेटिव डिग्री होती है उसके साथ में हमको यूज़ करना होता है ओनली ऑल का, ठीक है, ऑल गर्ल्स, न कि ऑल अदर गर्ल्स। तो इस वजह से यहाँ पे ऑल अदर को हम रिप्लेस करेंगे ऑल से। तो कभी भी अगर सुपरलेटिव डिग्री होती है तो ऐसे केस में आपको पीछे ओनली किसका यूज़ करना रहेगा, ऑल का। तो अदर जो रहेगा उसको आपको वहाँ से हटाना है। I think सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हैं। और अभी आपका एम पी एस आई का एग्ज़ाम जब भी आए, अगस्त सितंबर जब भी आता है, लेकिन आपको रेगुलर बेसिस पे पढ़ाई जारी रखना है, क्योंकि अगर आप सोचेंगे कि एग्ज़ाम टाइम पे मैं प्रिपरेशन कर लूँगा तो उस टाइम पे प्रेशर इतना ज़्यादा रहता है कि आप अच्छे से प्रिपरेशन नहीं कर पाते हैं। और अभी आपके साथ सामने इनफ टाइम है, तो आप अगर थोड़ा-थोड़ा भी प्रैक्टिस रेगुलर बेसिस पे करते हैं, जैसे कि मैं आपको हर दो से तीन दिन में एक एक वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ, तो इससे रिलेटेड जो भी मैं क्वेश्चन आपको देता हूँ अगर वो भी आप पढ़ते हैं तो एटलीस्ट ये चीज़ें आपके माइंड में लंबे समय तक रहेगी, क्योंकि अभी आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है और आप आराम से इन क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं। तो जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ आप इसको देखिए, ताकि होगा ये कि ये क्वेश्चन आपके दिमाग में फिट हो जाएंगे। और एग्ज़ाम टाइम पे तो आपको पता ही है क्या करना है, क्योंकि उस टाइम पे अदर सब्जेक्ट भी रहेंगे। और इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हिंदी और इंग्लिश के नोट्स जो हैं वो भी अगर आप चाहें तो हमारे क्लास के मंगवा सकते हैं, और प्रैक्टिस सेट वगैरह अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसके लिए प्रैक्टिस सेट आप मंगा सकते हैं, जिनका शुल्क बहुत ही मिनिमम है। और उसके लिए आपको दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट करना होगा, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने सुना होगा practice makes a man perfect, ठीक है। तो आपका, आपको अगर एग्जाम में परफेक्शन लाना है तो उसके लिए अभी से आपको प्रैक्टिस करना होगी, ठीक है। तो चलिए अब हम मुलाकात करते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.